नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है चेतन सिंह परिहार और आज जो सीकेएम न्यूज़ की खास शख्सियत कार्यक्रम है, इसमें हम मिलने वाले हैं एक ऐसी शख्सियत से जिन्होंने चौथ का बरवाड़ा का नाम राज्य स्तर पर ही नहीं, राष्ट्रीय स्तर पर ही नहीं, पूरे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर रोशन किया है और आज वो मेरे साथ में हैं। इन्होंने चौथ का बरवाड़ा की छोटी छोटी गलियों से निकलकर मुंबई पहुंचकर वहां पर लाफ्टर चैलेंज जीता और आज मेरे साथ में हैं सुरेश जी अलबेला। तो मेरे साथ में आ गए हैं सुरेश जी अलबेला और जानते हैं इनसे इनके जीवन के कुछ ऐसे पहलू जो कि अभी तक कई व्यक्तियों को पता नहीं थे, कई ऐसी चीज़ें जो कि अनछुई हैं। तो सबसे पहले नमस्कार सुरेश जी, आपका बहुत बहुत
नमस्कार सर, नमस्कार।
सुरेश जी, पहले तो मैं आपसे सबसे आपको एक तो धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने हमारी रिक्वेस्ट को जो है वो स्वीकार किया और हमारा जो खास शख्सियत कार्यक्रम है इसमें आपने हिस्सा लिया। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं। सुरेश जी अलबेला ने जिस प्रकार का एक मुकाम हासिल किया है, छोटे से गांव से निकलकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति दिलवाई है, तो किस प्रकार से उनकी सबसे प्रारंभिक शिक्षा कहाँ पर हुई, बरवाड़ा के किस स्कूल में वो पढ़े, इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी इनसे लेते हैं।
आ, सबसे पहले तो चेतन जी आपको बहुत बहुत बधाई कि आपने चौथ का बरवाड़ा में इतने छोटे से गांव में यहाँ पे आप लोगों का इंटरव्यू ले रहे हैं, रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। मेरे लिए तो खैर ये आम बात है, मुझे अब वैसा मज़ा नहीं आता इंटरव्यू देने में, जो पहली पहली बार आता है, लेकिन फिर भी आप इस स्तर पे ये इतना अच्छा काम कर रहे हो, इसके लिए आप बिल्कुल बधाई के पात्र हो। और मुझे लगता है कि आपको संघर्ष करते रहना चाहिए, क्योंकि जो संघर्ष करता है, जो लड़ता है, जीत उसी की होती है।
धन्यवाद आपको इसके लिए।
और आपने जो मुझसे सवाल पूछे, तो मैं तो उसका बरवाड़ा में पैदा हुआ, यहाँ पे खेलते कूदते बड़े हुए। बड़े होने के बाद वैसे हंसी मजाक तो मेरा मेरा क्या सबकी ज़िंदगी का एक हिस्सा होता है। मैंने उसी हंसी मजाक को जीने की सोची, मैंने कहा यार इसी को जीते हैं। तो वैसे मेरे बारे में मैं खुद बताता हूँ कि मैं खुद कम हंसता हूँ, लोगों को ज़्यादा हंसाता हूँ। मैं
शिक, शिक, शिक्षा की शुरुआत कहाँ से मतलब आपने की?
शिक्षा की शुरुआत मेरी चौथ का बरवाड़ा से हुई। शिवाजी स्कूल में हम पढ़ते थे, वहाँ पे मैं आठवीं क्लास तक पढ़ा। फिर नवी नाइन्थ क्लास के लिए मैं हाई सेकेंडरी स्कूल में चला गया, तो इंग्लिश में सप्लीमेंट्री आ गई।
कौन सी क्लास में?
नाइन्थ में।
और देखिए आपको एक ही अंशु है, आप पहलू पता लगा है इनका कि नवी क्लास में इनकी सप्लीमेंट्री आई थी।
तो सप्लीमेंट्री आई तो उसमें मैं पास हो गया फिर नाइन्थ में। फिर घर वालों ने सोचा यार ये बरवाड़ा में पढ़ेगा नहीं, तो उन्होंने मेरे कोटा भेज दिया। तो दसवीं में फिर मैं अच्छे खासे नंबर से, और उसी जब टेंथ में पढ़ा तो फिर इंग्लिश में मेरे डी भी लगा,
डिस्टिंक्शन भी लगा अंग्रेजी में। और कोटा में इनके पापा सर्विस करते थे वहाँ पर पुलिस में, तो वो कोटा पढ़ने चले गए हैं।
मतलब मैं जिस चीज़ में हारता था ना, फिर मैं उसको जीतने की ठान लेता था।
बहुत अच्छी बात है ये वाली तो।
हाँ, ये ये सबको अपनी ज़िंदगी में लागू करना चाहिए, क्योंकि लोग क्या होता है कि जहाँ पे हार जाते हैं ना, वहाँ पे वो छोड़ देते हैं। छोड़ना नहीं चाहिए, बस उसके पीछे पड़ जाना चाहिए।
तो दसवीं के बाद में फिर आप कोटा जो है,
हाँ, फिर मैं रेगुलर वहाँ पे पढ़ता रहा, ग्यारहवीं बारहवीं फर्स्ट ईयर।
तो बीए तक आपने कितना, कहाँ तक?
नहीं, मैं फर्स्ट ईयर करके फिर मैं मुंबई चला गया।
तो फर्स्ट ईयर तक जो है वो सुरेश जी ने शिक्षा प्राप्त की है। दूसरा जो सवाल है मेरा प्रमुख सवाल जो है सुरेश जी से कि सुरेश जी आपको कब लगा कि आप एक कवि बन सकते हैं और आप में एक कवि छुपा हुआ है, जहाँ तक कि हास्य कवि विशेष रूप से आप में छुपा हुआ है, तो ऐसा आपको कब लगा, कब महसूस हुआ है आपको ऐसा?
जब मैं छोटा था तो मेरी आदत थी कि मैं आठ बजे सो जाता था। उस समय बड़े एक अलिफ लैला नाम का धारावाहिक चलता था, तो वो आता था रात को दस ग्यारह बजे।
हाँ, आता था।
मैं रोज़ सोचता था, लोग बातें करते थे बहुत तगड़ा सीरियल है, बहुत तगड़ा डेली शो पे देखना चाहिए, लेकिन मैं जब भी वो आता उसके पहले सो जाता था।
जाले अपने आपने देखा ही नहीं, मतलब
देखा कभी एक मिनट का देख लिया, कभी दो मिनट का।
इक्के दुक्की बार।
उस समय फिर थोड़े दिनों बाद शक्तिमान आता था, वो भी रात को आता था, और दिन में जब वो आता था तब मैं स्कूल चला जाता था।
हाँ, दिन में भी आता था शक्तिमान।
हाँ, तो रात को मैं जग नहीं पाता था, मतलब उसके आने से पहले मैं सो जाता था, किसी दिन जग जाता था तो लाइट चल जाती थी।
हाँ, पहले लाइट बहुत जाती थी यहाँ पर।
तो एक दिन क्या हुआ कि यहाँ पे गुजरों का मेला भरता है चौथ का बरवाड़ा में, उसमें कवि सम्मेलन हुआ था देवनारायण जी का, उसमें कवि सम्मेलन हुआ था।
देव देवनारायण जी का।
तो लोग जा रहे थे, मेरी तो इच्छा भी नहीं थी, मैंने कहा क्या होता है, लेकिन मैं चला गया। चला गया तो मैंने सुना, सुना तो मेरे को बहुत अच्छा लगा। कवि सम्मेलन सुन के बड़ा खुश हुआ मैं। एक हमारा वीरू भी था उसमें, उसने भी काव्य पाठ किया उसमें।
हाँ, ये चल।
तो मैंने सोचा यार ये कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता।
और यहाँ ये भी बहुत बड़ी बात है, ये चीज़ जो है ये कर सकता है कि मैं क्यों नहीं कर सकता, यहाँ से इनकी जो ज़िंदगी में वह बदलाव शुरू हो गया।
हाँ, तो फिर मैंने उसको दोस्त बनाना स्टार्ट कर दिया। स्टार्ट कर दिया तो धीरे धीरे मैं उसकी कविताएं बोलता या और कवियों की बोलता। मैंने लोगों को स्कूल में इधर उधर सुनाना स्टार्ट किया। स्टार्ट किया तो फिर एक कवि सम्मेलन में मैंने सुनाई। सुनाते ही तो मेरे को और कवियों ने कहा यार इसमें खुद की सुनानी पड़ती है, खुद लिखो।
अच्छा अच्छा।
मैंने कहा यार ये भी चक्कर है, खुद लिखो। फिर मैंने खुद लिखना स्टार्ट किया। लिखना स्टार्ट किया तो धीरे धीरे कारवां चलता गया, स्कूलों में सुनाते गए, तो मैं बड़ा अपनी स्कूल में फेमस हुआ करता था इन मामलों में। फिर कोटा में मैंने एक स्थानीय कवि सम्मेलन में हिस्सा लिया और धीरे धीरे आसपास लोग मुझे बुलाने लग गए, बुलाने लग गए तो खर्चा भी चलने लग गया क्योंकि बेरोज़गार था मैं।
हम्म। हम्म।
उस समय मैं बारहवीं पास कर चुका था, फर्स्ट ईयर की बात थी और मेरे को लाफ्टर चैलेंज का निमंत्रण आया।
अच्छा, तो lafter चेलेंज में आपने क्या ऑडिशन वगैरह दिया या मतलब किस प्रकार से आपने?
हाँ, ऑडिशन दिया मैंने जयपुर में।
अच्छा।
जयपुर में एक महामूर्ख कवि सम्मेलन था उस दिन, और मेरे पास तो किराया भी नहीं था।
हम्म। अच्छा।
तो किराया नहीं था तो मैंने कहा यार क्या करें अब किराया, तो मैंने उधार पैसे मांगे किसी से।
हम्म।
उधार पैसे मांगने के बाद में मैं इसलिए गया वो ऑडिशन देने कि वहाँ पे एक महामूर्ख कवि सम्मेलन था, उसमें मेरे को हज़ार दो हज़ार रुपये मिलने थे।
अच्छा।
मैंने कहा कुछ तो मिलेगा, क्योंकि पहले पूछते भी नहीं थे, इतने बड़े थे नहीं कि पूछे कि कितने दोगे, बुलाए और नहीं।
हाँ।
तो मैंने कहा यार उधर ही वहाँ चल रहे हैं, उधर ही लाफ्टर चैलेंज का ऑडिशन दे देंगे, दोनों का हमें पैसे भी मिलेंगे।
दोनों काम एक साथ हो जाएंगे।
तो दे दिया मैंने ऑडिशन। ऑडिशन देने के बाद मुझे पता नहीं था सेलेक्ट होंगे नहीं होंगे। वहाँ से मुंबई से फ़ोन आया, सर आपको आना है लाफ्टर चैलेंज में। मैंने कहा आ जाएंगे, क्यों नहीं आएंगे, हम तो इसीलिए इंतज़ार कर रहे हैं।
सही है।
तो बोले आपको आपकी फ़्लाइट कहाँ से करनी है? और मैंने कहा यार फ़्लाइट, मैं मेरा दिमाग चालू हुआ।
हम्म।
मैंने कहा यार अपन एसी के डिब्बे में नहीं बैठे कभी और ये फ़्लाइट की बात कर रही है।
हाँ।
मैंने कहा यार एक काम करो, कोटा से करवा दो, कोटा से आऊँगा फ़्लाइट में बैठी है।
हम्म।
तो उन्होंने चेक किया, चेक करने के बाद वो बोली सर कोटा में तो फ़्लाइट चल चलती ही नहीं है।
फ्लाइट ही नहीं है, चलती नहीं है। हाँ।
और मैंने कहा चलती नहीं है तो एक काम करो जयपुर से करवा दो।
हम्म।
तो जयपुर से उन्होंने मेरा टिकट करा दिया। टिकट कराने के बाद फिर दिक्कत क्या हुई, मेरे पास आईडी प्रूफ नहीं था कोई भी,
अच्छा, उस समय जब करवाया आधार कार्ड वगैरह चलता नहीं था उस समय?
आधार कार्ड चलता नहीं था, वो चलता था पहचान पत्र, आ, लाइसेंस बना नहीं था, इतनी अक्कल ही नहीं थी क्या करना है इन चीज़ों को बना के।
पहचान पत्र, वोटर आईडी कार्ड।
तो मैंने कहा यार ये तो चक्कर पड़ गया। लेकिन मैंने क्या किया, मेरे पास एक मार्कशीट थी दसवीं की और बारहवीं की।
हम्म। दसवीं क्लास की। हम्म।
हाँ, मैंने कहा ले चलते हैं इनको, अब होगा जो देखेंगे।
हम्म।
तो मैंने मार्कशीट उनको दिखाई और उन्होंने, हाँ उन्होंने सोचा यार छोटा बच्चा है जाने ले, हाँ मानने नहीं है, लेकिन उन्होंने जाने दिया।
मान ली होती है। हाँ, उम्र भी कम थी उस समय।
वो जाने देते हैं ऐसे कोई लड़के होते तो। ऐसे देश की पुलिस इस मामले में अच्छी है, ध्यान दे लेती है।
थोड़ी सी हाँ ध्यान दे लेती है कभी कभी।
उन्होंने जाने दिया। तो करीब दो साल तक तो मैं मार्कशीट लेके ही घूमता रहा।
अब बिल्कुल नई जानकारी पता लगी कि दो साल तक तो मार्कशीट से काम चलाया उन्होंने, अपनी वोटर आईडी कार्ड भी नहीं बनवाया।
हाँ, और वहाँ पे मैं लाफ्टर चैलेंज में गया तो उन्होंने मुझे इस तरह से नहीं बुलाया था कि ये कोई जीतने का दावेदार है या ऐसा है। उन्होंने बस उनके चार पांच लोग कम पड़ रहे थे कि तो मेरा मतलब पचास में किसी न किसी तरीके से सिलेक्शन हो गया। मैं पचासवां ही था,
अच्छा, सबसे लास्ट में
लास्ट में ही था मैं। मतलब उनको अगर पैंतालीस लोग रखने होते तो मेरा नंबर नहीं आता।
नहीं आता, सही।
तो पचास में कैसे न कैसे सेलेक्ट हो गया। तो फिर जब वहाँ पे परफॉर्मेंस करने की बारी आई तो मैंने फिर किया, तो वो जजेस को पसंद आया।
हम्म,
मैं डायरेक्शन टीम का इतना चहेता नहीं था, लेकिन मैं जो जज वहाँ पे बैठे थे मैं उनका चहेता बन गया।
हम्म। तो सिद्धू जी थे उस समय।
सिद्धू जी थे, शत्रुघ्न सिन्हा जी थे, तो उन दोनों का मैं चहेता बन गया। बीच में चंकी पांडे भी थे।
अच्छा, तो उसका बहुत फ़ायदा मिला आपको।
हाँ तो भाई डायरेक्ट ही आप जब जज को ही पसंद आ गए तो जज आपका टीवी पे तारीफ करेगा, तो आप पब्लिक को, फिर पब्लिक को पसंद आ गए तो फिर कौन क्या करेगा।
हाँ तो
फिर डायरेक्शन टीम भी उसी की साइड हो जाती है, वही जो चल रहा है उसको चलने दो।
और फिर थोड़ा सा इससे आपको मोटिवेशन भी फील हुआ बहुत ज़्यादा।
फिर इससे एक चीज़ हुई कि मैं जैसे ही एक मेरी परफॉर्मेंस अच्छी गई, फिर मैं कॉन्फिडेंस में आ जाता हूँ। क्रिकेट के खेल में नहीं होता एक दो बार आपने शतक मार दिया तो बस फिर तो छप्पन इंच की छाती हो जाती है। तो हो गई छप्पन इंच की छाती। फिर तो मेरा एक ही टारगेट रहता था कि अब मुझे सेकंड नहीं आना,
अच्छा, जीतना ही है मतलब।
नहीं जीतना नहीं है। उसमें क्या होता था कि पंद्रह लोग रहते थे, पंद्रह में से जो लास्ट नंबर पे रहता था बाहर निकाल देते थे, और जो फर्स्ट पे रहता था
हम्म। उसको बाहर निकाल देते थे, वो सेफ रहता था नॉर्मल तरीके से।
वो तो फिर भाई वो तो सेफ नहीं, वो तो फर्स्ट ही है फिर तो।
हाँ हाँ।
तो मेरा ये था कि पंद्रहवें और चौदहवें की लड़ाई नहीं लड़ता था मैं, फर्स्ट की लड़ता था, मुझे सेकंड नहीं आना।
हम्म,
फिर मैं उसी तो मैं लगातार फर्स्ट आता ही गया, फर्स्ट आता ही गया, फर्स्ट आता ही गया। अच्छा, एक और बात थी, गांव में रहने का फ़ायदा हुआ एक। वो फ़ायदा ये हुआ कि वहाँ पे सब लोग रात भर तैयारी करते थे, यार ये करना है वो करना है, कल के लिए अपने को दस मिनट की जोक्स बनाने हैं, सीरीज बनानी है, क्या बनाना है। तो सब लोग लग जाते थे, नौ बजते ही रात को लगे रहते थे चार पाँच बजे तक। इवन भारती सिंह के साथ तो कपिल चंदन बैठ के उसको रात भर समझाते रहते थे, ऐसे बोलना है।
हाँ, भारती भी थी उस समय, सुगंधा मिश्रा भी थी उस समय।
हाँ, तो उन दोनों को पंजाब पंजाब का एक अलग ग्रुप था, उसको कपिल और चंदन प्रभाकर समझाते रहते थे ये।
कपिल जो है, ये कपिल शर्मा है जो कि आज इनका शो आता है, उन्हीं की बात हो रही है ये है।
तो वो लगे रहते थे। अच्छा मैं क्या करता था, मैं तो आठ बजी अब <laughs> बस सो, मैं सो जाता था।
हम्म,
लोग अच्छा लोग सोचते भी रहते थे, साला यार ये आठ बजती है ये सो जाता है, ये लिखता कब है, ये तैयारी कब करता है, ये करता क्या है।
हम्म,
अच्छा वो लोग क्या है कि वो सोते थे तीन चार बजे तो बारह बजे तक उठते थे, कोई दस बजे उठता था, और मैं चार, हाँ, और मैं चार बजे उठता था।
सुबह दे, देर से उठते थे सुबह। हाँ।
फिर चार बजे कोई होता नहीं था तो मैं घूमने लग जाता था। मुंबई में ट्रैफिक भी कहाँ होगा चार बजे, तो घूमता घूमता मैं चार तीन चार घंटे तक घूमता था आठ बजे तक।
हम्म,
इसीलिए मैं उस समय दुबला पतला था कि मैं घूमता बहुत था।
हाँ बहुत ज़्यादा उस समय तो बहुत ही पतले थे।
आज मैं दस बीस किलोमीटर घूम लेता था और घूमते घूमते मैं सोचते सोचते बहुत सारी चीज़ें बना लेता था और याद कर लेता था।
हम्म।
तो वो जो सुबह जगना था वो इतना काम आया कि मैं उनसे ज़्यादा कॉन्फिडेंस में रहता था और मेरी मेमोरी पावर भी अच्छी हो रही थी।
lafter चेलेंज से जुड़ी कोई ऐसी घटना जो कि आपको अभी तक भी अपने जहन में वो जो है वो अभी भी शामिल हो, अभी भी आपको याद हो, ऐसी कोई घटना?
हाँ, जब हमारा पहला एपिसोड हुआ था उसमें क्या है, हर ग्रुप में पांच लोग डाल दिए जाते थे, पांच में से एक जीत के निकलता था, तो एक एक निकाल के उनको पंद्रह सेलेक्ट सेलेक्ट करने थे।
अच्छा। लेने थे मतलब।
तो जैसे ही उस एक में निकलने वाले की बारी थी तो मैं आधी परफॉर्मेंस कर रहा था, डायरेक्टर ने मेरे को पीछे बुला लिया और बहुत ज़ोर से डांटा मेरे को, ये क्या कर रहे हो तुम, तुमने तो ये जोक तो बताया ही नहीं, तुम वो जोक सुना रहे हो जो तुमने बताया ही नहीं थे हमको।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब मैंने कहा भाई सुना दिए जो तो सुना दिए।
हाँ सही है।
अच्छा उधर जज सोच रहे थे यार ये डायरेक्टर ने इनको ऐसा क्यों बोला, तो उन्होंने मेरे को पचास में से उनचास नंबर दे दिए,
हम्म, जजों ने।
शत्रुघ्न सिन्हा और नवजोत सिंह सिद्धू ने। तो मैं उस राउंड को क्लियर कर गया। फिर पंद्रह लोगों का जो एलिमिनेशन राउंड था उसमें पहले राउंड में मैं सातवें नंबर पे आ गया, पहले वाले राउंड में।
अच्छा।
और मैंने कहा यार ये तो बड़ा दिक्कत की बात है, मैं आज आज मैं सातवें पे हूँ तो कल
हाँ एलिमिनेशन में दसवें में पहुँच के बाहर भी हो सकता हूँ।
बाहर भी हो सकता हूँ। तो फिर मैं चिंतित हुआ, मैंने थोड़ी तैयारी स्टार्ट करी। एक कविता थी सांड की, वो सांड
हम्म, सुनाइए सुनाइए आप।
वो अभी तो मेरे को याद नहीं है, बड़ी पुरानी हो गई वो।
अच्छा अच्छा।
और वो मल्लिका शेरावत और इमरान हाशमी के कुछ थे।
हाँ वो मल्लिका शेरावत और इमरान वाले हाशमी वाले तो बहुत ज़्यादा हिट हुए थे आपके।
हाँ,
और एक वो मेंडिस की गेंदों वाला भी बहुत ज़ोरदार लगा था।
मेंडिस की गेंदों वाला भी उस समय, वो तो खैर मैंने बाद में किया था, वो तो बाद की चीज़ थी। ये तो मैं तब की बता रहा हूँ जब मैं मेरा कॉन्फिडेंस ही नहीं आया था। तो वो जो मैंने सांड वाली कविता सुनाई वो, और उसमें एक मैंने मल्लिका शेरावत का सुना दिया था।
हम्म।
तो वो बड़ा तगड़ा हो गया उसमें काम और जजेस ने मेरे को स्टैंडिंग ओवेशन नहीं दिया नहीं दिया उसको।
अच्छा अच्छा।
सुगंधा को दिया, भारती को दिया।
हम्म।
तो मैंने कहा यार ठीक है, लेकिन परफॉर्मेंस अच्छी हुई, डायरेक्टर भी आके मेरी पीठ थपथपाया, बहुत बहुत तगड़ा किया तेने।
हम्म।
तो जब नंबर सुनाने की बारी थी, महिमा चौधरी आई थी उसमें,
अच्छा।
तो जो स्टैंडिंग ओवेशन मिला था भारती को और सुगंधा को, उनको नंबर कम दिए और मेरे को नंबर 49 आए, उनको 48 48 आए।
ज़्यादा। हम्म।
फिर अगला जो परफॉर्मेंस था उसमें मनोज वाजपेयी और हंसिका मोटवानी थे।
हम्म।
उसमें तो सिद्धू जी ने मेरे को बुला ही लिया था, बोला आ गले लग जा।
अच्छा।
हाँ, तो वहाँ से तो फिर बूम आ गया। मतलब वो नवजोत सिंह सिद्धू को भी लगा कि यार पिछले परफॉर्मेंस में इसके 49 नंबर थे, सबसे ज़्यादा थे, हमने इन, इसको स्टैंडिंग ओवेशन नहीं दिया, सबको दिया। तो उसने फिर मेरे को बुला ही लिया गले लगाने।
हाँ।
फिर उसके बाद तो मैं इतना उसमें आ गया था कि मैंने कहा अब मेरे को छोड़ना नहीं है,
हाँ, उसको लेके चलना है साथ में हमेशा।
लेके चलना है।
तो मल्लिका शेरावत वाला एक जो है आप सुना है,
हिंदुस्तान की प्रख्यात अभिनेत्री है, वही अपनी प्रातः स्मरणीय चारु स्मिता प्रतक्षणम रक्षम ददामी वस्त्रम समर्पयामी वस्त्र विहारिणी डील उगाड़नी न्यून वस्त्र धारणी आदरणीय मल्लिका शेरावत।
और इमरान हाशमी वाला,
हिंदुस्तान के प्रख्यात अभिनेता हैं परम उत्तेजित रात्रि कालीन कुशल सेनानी अधर रमयामी सर्वहृदयगामी नारी वस्त्रम भक्षणामी लिपस्टिक चटखामी महामहिम चुंबन स्वामी आदरणीय इमरान हाशमी।
ये जो दोनों थे बहुत ही ज़्यादा हिट हुए थे। इसके अलावा एक युवराज सिंह, जब भारत की टीम जो है श्रीलंका गई हुई थी उस समय बनाया था आपने एक शायद है ना मेंडिस का,
वो अजंता मेंडिस उस समय एक नया बॉलर आया था।
हाँ, तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा था, तो मैं खुद मेरे लिए उसको सुनना चाहूँगा।
मैं वो तो अब मैं भूल गया क्योंकि वो तो काफ़ी टाइम पहले की बात हो गई।
चलो।
उस समय अजंता मेंडिस जो आया था उसकी बॉल को कोई भी नहीं खेल पा रहा था, कोई भी।
निकल रहा था।
मैंने उस पर ऐसा ही कहा था, मैंने कहा दीपिका पादुकोण अजंता मेंडिस की बॉल की तरह है, पता नहीं किधर घूम जाती है। तो ये था।
जो अब तक की जर्नी रही है लाफ्टर चैलेंज के विजेता बनने के बाद में आज तक की, वो कैसी रही है और कोई संदेश जो देना चाहें आप दर्शकों को?
बहुत अच्छी जर्नी रही है और जर्नी उसके पहले भी बहुत अच्छी थी, बाद में भी बहुत अच्छी है। देखो मैं क्या है कि हर टाइम को अपना सबसे अच्छा समय मान के जीता हूँ।
हम्म,
मैं कभी ये नहीं सोचता कि यार मेरे पास कल क्या था, आज क्या है, कल क्या होगा। मैं ये सोचता हूँ कि अभी मेरे को क्या करना है, क्योंकि जो आप अभी कर रहे हो ना वही आपका कल बनाने वाला है।
हम्म, हम्म,
जो पीछे क्या हुआ उसको तो सोचते रहोगे तो बहुत
बहुत हाँ बेकार हो
मैं हर आ, मेरी जर्नी बड़ी अच्छी रही। उसके बाद मैंने बहुत सारे कवि सम्मेलन किए, लाफ्टर शोज़ किए, हिंदुस्तान भर में मैं बहुत सारे लाइव शोज़ किए, मजाक मजाक में शो किया, दो चार और प्रोग्राम किए। फिर अब मेरा थोड़ा मुंबई से भरोसा उठ गया, अब मैं ज़्यादा टीवी शो करने में यकीन नहीं रखता, अब मैं खुद के लिए जीता हूँ।
कवि सम्मेलन ज़्यादा अटेंड करते हैं आप?
हाँ, उसमें मैं जाके आ जाता हूँ। अब मेरे को मेरा गांव छोड़ना अच्छा नहीं लगता।
चलो धन्यवाद आपको इस चीज़ के लिए। कोई संदेश आपका?
संदेश ये है कि हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। दुनिया में आजकल क्या है कि हर कोई बिना बात दुखी है।
हम्म,
कोई बात हो तो दुखी रहे तो कोई बात नहीं, बिना बात ही दुखी है। तो मेरा सबसे ये कहना है कि ये सब बेकार की बातें छोड़ो, बस मुस्कुराते रहो। क्योंकि डॉक्टर भी कहते हैं कि जो मुस्कुराता है उसका स्वास्थ्य अच्छा रहता है। Laughter is the best therapy. तो हंसते रहो, मुस्कुराते रहो। और जिस तरह से आपका एक परिवार है, उसी तरह से आपका मोहल्ला भी आपका परिवार है, आपका गांव भी एक परिवार है, आपका देश भी आपका परिवार है। तो इन सब चीज़ों को जोड़ते चलो और खुद भी मुस्कुराओ, दूसरों को भी मुस्कुराने दो। मतलब ज़रूरी नहीं है आदमी क्या करता है कि मैं तो हंसूं और पड़ोसी दुखी रहे, ये गलत रीत चालू हो चुकी है अभी, इसको बंद करना चाहिए।
हम्म, हाँ सही है हाँ। हाँ तो वो बहुत गलत चीज़ है। हम्म,
भाई तू भी हंस, उसको भी हंसने दे, सबको हंसने दो। ये जो हमारी लड़ाई है ना, ये यही है कि आप दुनिया भर में मुस्कुराहट फैलाते रहो।
सब खुशी रहो।
जिस तरह से सूरज रोशनी फैलाता है, वो थोड़ी देखता है कि ये हरिजन का घर है, कि ये ब्राह्मण का घर है, कि यहाँ पे हिंदू है, कि ये मुसलमान है।
हम्म,
उसकी रोशनी तो सब जगह है, वो सबके लिए ही है।
सब जगह होती है।
वो जात देख के, देख के, धर्म देख के रोशनी नहीं फैलाता ना। वैसे ही हम लोगों का काम है, हम भी किसी की जात देख के नहीं हंसाते। हम तो, हमारे सामने तो एक इंसान, एक श्रोता है, बस उसको हंसाना है, वो कोई भी हो। वैसे एक जावेद अख्तर साहब का एक शेर याद आ गया मेरे को, ये जो मैंने सूरज वाली बात बताई कि सूरज तो सबके रोशनी फैलाता है, लेकिन इसमें जावेद अख्तर साहब ने बड़ा अच्छा लिखा कि ऊंची इमारतों से मकां मेरा इस कदर घिर गया, ऊंची इमारतों से मकां मेरा इस कदर घिर गया, कुछ लोग मेरे हिस्से का सूरज भी खा गए। तो आ, मेरा यही कहना है कि आप भी मुस्कुराओ, लोगों को भी मुस्कुराने दो। और मोबाइल के का दौर है, इंटरनेट का दौर है, इस दौर में आप अपने परिवार के साथ भी कुछ पल गुजारो, दोस्तों के साथ भी गुजारो, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि फेसबुक पे पाँच हज़ार फ्रेंड हो, घर पे बोलचाल बंद हो।
हाँ सही बात
<laughs> घर पे पहले बोलो।
तो धन्यवाद सुरेश जी आपको बहुत बहुत हमारे से जुड़ने के लिए। आपको एक बार दोबारा से धन्यवाद।
बहुत बहुत आभार आप सभी का, बहुत बहुत शुक्रिया।